नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे नए वीडियो में स्वागत है। आज की वीडियो Class10 <clears throat> कक्षा 10 हिंदी के कोर्स बी एमसीक्यू एमसीक्यू के आधारित है। जो आने वाले एग्जाम है, आने वाले एग्जाम में एमसीक्यू से प्रश्न जो है आएंगे। और आज की वीडियो में एमसीक्यू हिंदी के कोर्स जो है क्लास टेंथ, क्लास टेंथ है, हिंदी के कोर्स बी के कुछ एमसीक्यू दिए जा रहे हैं। आशा करता हूं कि आप इस वीडियो को बहुत अच्छी तरह से प्रिपेयर करेंगे और अपने आने वाले जो पेपर है आगामी 9 तारीख को या 8 या 9 तारीख को, 9 तारीख है, उसमें आप अच्छे मार्क्स जो है गेन करेंगे, मार्क्स जो है आ, मिलेंगे, प्राप्त करेंगे। तो आइए आज की वीडियो में देखते हैं। पहला प्रश्न हमारे पास चैप्टर नंबर फर्स्ट का है, साखी कबीरदास द्वारा लिखा हुआ है। मीठी वाणी के प्रभाव से मन के कौन से भाव समाप्त होते हैं? मीठा बोलने से कौन से भाव खत्म होते हैं, कौन से भाव समाप्त होते हैं? लालच के, घृणा और क्रोध। मीठा जब भी बोलते हैं तो क्रोध आने वाले को मीठा बोलने से क्रोध को कम किया जा सकता है। मीठा बोलने से विलासता कम नहीं होती, संशय कम नहीं होता, लालच कम नहीं होता। कौन सा ऑप्शन हमारा सही है? मीठा बोलने से घृणा और क्रोध को समाप्त किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर ख हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। अब जो है क्वेश्चन नंबर टू है आपका, मन की अज्ञानता के कारण, मन की अज्ञानता के कारण व्यक्ति किसे नहीं पहचान पाता? ऑप्शन फर्स्ट है, ऑप्शन क है क्रोध को, ऑप्शन ख है संशय को, ऑप्शन ग है ईश्वर को, और ऑप्शन ग है अहंकार को। तो जब अज्ञानता होती है मन का तो किसको नहीं पहचान पाता? ईश्वर को नहीं पहचान पाता। तो आपका ऑप्शन ग आपका सही आंसर है। लंबोदर समस्त पद में लंबा उदर है जिसका अर्थात गणेश जी, और गणेश अर्थात समस्त पद में लंबोदर समस्त पद में कौन सा समास है?
सर गणेश,
द्वंद्व है। द्वंद्व समास में स्लैश आता है बीच में, माता पिता जैसे द्वंद्व में क्या आता है? माता पिता स्लैश आता है, राम लक्ष्मण, तो इस तरह का ये द्वंद्व समास में आता है, ठीक है ना।
sir Ram Lakshman,
तो ये आपका द्वंद्व समास नहीं है। द्विगु समास में पहला शब्द संख्यावाची होता है। अव्यय समास में भी जैसे प्रतिदिन अव्यय समास होता है तो उसमें दोनों जो है पर जो है पूर्व पद और उत्तर पद दोनों प्रधान होते हैं। और बहुव्रीहि समास में लंबोदर, हाँ बहुव्रीहि समास है जिसमें कोई नया अर्थ, परत जो है पहला पद मतलब जो है आपका पूर्व पद और उत्तर पद दोनों मतलब जो है प्रधान ना होकर के कोई अलग अर्थ निकलता है, एक जो है सेपरेट आंसर निकल।
sir Bahubali,
लंबा उदर है जिनका लंबा जो है वो है अर्थात गणेश है ना, लंबा उदर है जिसका, इसको अगर हम इस तरह लिखेंगे लंबोदर को, लंबा उदर है जिनका, है ना, जिद उदर है जिनका, ये आपका तीसरा अर्थ। देखो लंबा उदर, लंबा उदर ये जो है उत्तर एक पहला जो है मतलब पूर्व पद उत्तर पद प्रधान न होकर के अर्थात तीसरा अर्थ निकलता है, है ना। तो अर्थात क्या ले गए, गणेश जी हो गए, है ना। तो गणेश जी श्री गणेश जी हो गए, और गणेश जी में जो है श्री अर्थात गणेश हो गए, तो गणेश में क्या हो गया, बहुव्रीहि समास हो गया। ऑप्शन घ आपका सही है। ये इसमें लंबोदर लंबा उदर है जिनका अर्थात गणेश जी, है ना, और ये जो है आपका गणेश जी, है ना। तो ये आपका लंबोदर ऑप्शन घ सही है, ऑप्शन हाँ घ से बहुव्रीहि समास सही आंसर है। ये अगला क्वेश्चन है प्रश्न संख्या चार, महानायक शब्द है, महान है जो नायक, महान है जो नायक शब्द में समस्त पद में कौन सा समास है? और इसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन दिए हैं आपको, उसमें से छांटना है। कर्मधारय समास, द्वंद्व समास में श्लेष होता है, द्विगु में पहला शब्द संख्यावाची होता है, तो कर महा जो है महान है जो नायक वो है कर्मधारय समास। कर्मधारय समास में क्या होता है, पहला शब्द क्या होता है विशेषण, दूसरा विशेष्य होता है। महान है जो नायक, तो क्या है ये पहले ऑप्शन क हमारा सही है, ऑप्शन क सही है। अगला है नील गगन के लिए उच्च उपयुक्त या उचित समास है। नीला है गगन, जो नीला नील जो है वो विशेषण है और गगन जो है वो विशेष है, तो तत्पुरुष भी नहीं है, द्वंद्व श्लेष में नहीं है, तो आपका ऑप्शन ख सही है, कर्मधारय समास है। ग देखिए ये प्रश्न संख्या छः, गिरी को धारण करने वाला, गिरी को धारण करने वाला अर्थात गिरधर, अर्थात गिरधर, गिरधर किसको बोलते हैं, कृष्ण को बोलते हैं। गिरी को धारण करने वाला कृष्ण, अर्थात जहां पर पहला पूर्व पद और उत्तर पद प्रधान न होकर के तीसरा पद प्रधान होता है। तीसरा कौन सा है, मेन प्रधान है श्री कृष्ण, है ना। तो गिरी को धारण करने वाला गिरधर अर्थात श्री कृष्ण, और जहां पर पहला और दूसरा पद प्रधान हो तीसरा पद प्रधान होता है वहां पर होता है बहुव्रीहि समास। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन ग आपका सही है। ऑप्शन ग को टिक करेंगे तो एक नंबर आपको मिल जाएगा। यथा संभव समस्त पद में कौन सा समूह है, यथा संभव समस्त पद में कौन सा समास है। द्वंद्व में श्लेष आता है, द्विगु में संख्यावाची आता है, तत्पुरुष में द्वितीय से सप्तमी तक के विभक्ति का लोप होता है। और इसमें पहला पद क्या होता है, यत जो है अव्यय भाव समास है। पहला पद जो है क्या होता है, प्रधान और अव्यय, अव्यय होता है, अव्यय पहला पद प्रधान। यथा शब्द अव्यय है, यथा शब्द जो है वो अव्यय है, तो इसीलिए इसका ऑप्शन कौन सा सही है, ऑप्शन ग सही है, अव्यय भाव समास, अव्यय भाव समास। यथा संभव, यथा जो है वो प्रथम जो है मतलब पहला पद है और यह अव्यय है, यथा अव्यय है, ठीक है ना। तो यथा अव्यय किसको बोलते हैं, ये एक संस्कृत में वीडियो बना रखी है। अव्यय वे शब्द होते हैं जो क्या किसी रूप मतलब काल और रूप में एक वचन द्विवचन में नहीं बदलते हैं, जो एक जैसा रहता है हमेशा, उनको बोलते हैं अव्यय। तो यहाँ पर यथा अव्यय है और प्रधान है, तो यथा समय में अव्यय भाव समास है। ये अगला क्वेश्चन है सत सही, प्रश्न संख्या आठ। सत सही, सत मने सौ, ये देखिए सत सही में कौन सा समास है? द्विगु समास, तत्पुरुष, द्वंद्व, द्वंद्व में श्लेष आता है, बहुव्रीहि में पर्त पहला और दूसरा पद वरदान होगा, तीसरा पद जो है, तीसरा पद बहुमूल्य होता है, तत्पुरुष नहीं है। तो ये पहला पद क्या है? संख्यावाची है। जिस समास में पहला पद संख्यावाची होता है वो द्विगु समास होता है। तो सत सही में पहला सत्य जो है वो संख्यावाची है, इसीलिए कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन क सही है। ऑप्शन क आपका सही आंसर है। इस चारों में से ऑप्शन क सही है। सत सही में पहला शब्द जो है क्या है आपका? संख्यावाची। पीताम्बर में कौन सा समास है? पीत धन अंबर लिखा हुआ है, पीले वस्त्र हैं जिनके अर्थात कृष्ण। तो यहाँ पर वैसे जो है अर्थात लगा नहीं है, समस्त पद है, तो इसमें कर्मधारा भी हो सकता है, लेकिन अगर अर्थात ना हो तो। लेकिन यहाँ पर द्विगु नहीं है, तत्पुरुष नहीं है, द्वंद्व नहीं है, तो द्वंद्व नहीं है तो कौन सा है? बहुव्रीहि समास है। पीताम्बर बहुव्रीहि समास भी आता है और पीताम्बर जो है वो कर्मधारय में भी आता है, लेकिन यहाँ पर कर्मधारय है नहीं, तो आपका बहुव्रीहि समास है। पीले वस्त्र हैं जिनके अर्थात कृष्ण, पीले वस्त्र कृष्ण पहनते हैं। हस्त लिखे, हाथ से लिखा हुआ में कौन सा समास है? हाथ से, हाथ से लिखा हुआ, जिस समास में द्वितीय से सप्तमी विभक्ति का तक जो है वो जो है क्या होता है?
सर तत्पुरुष।
तत्पुरुष। हाँ, कर्मधारा भी नहीं है, कर्मधारय द्वंद्व में श्लेष होता है, कर्मधारा में पहला और दूसरा जो है क्या होता है?
सर तत्पुरुष।
पहला पद विशेषण होता है, दूसरा विशेष होता है। इसमें हाथ से लिखे हुए ऑप्शन क सही है, ऑप्शन क सही है, दसवें का ऑप्शन क सही है। नर नारी श्लेष है, श्लेष है बीच में, तो नर नारी में कौन सा समास है?
सर द्वंद्व समास।
तो इसमें ऑप्शन क सही है, द्वंद्व समास।
सर द्वंद्व समास।
नर नारी में कौन सा समास है?
सर द्वंद्व समास।
द्वंद्व समास। इसमें देखो यहाँ स्लैश और साइन होता है बीच में, नर और नारी, नर और नारी में कौन सा समास है? द्वंद्व समास, ऑप्शन क सही है। अगला क्वेश्चन प्रश्न संख्या बारह, ट्वेल्व। चंद्र है, चंद्रशेखर भी बोलते हैं उसको, चंद्र है शिखर पर जिनके, चंद्र है सिर पर जिनके अर्थात शिव।
सर अर्थात शिव।
मैं कौन सा चंद्रशेखर किसको बोलते हैं? द्विगु समास, बहुव्रीहि जो है द्वंद्व और तत्पुरुष समास।
सर बहुव्रीहि।
तो हमारा ऑप्शन ख सही है, ऑप्शन सेकंड सही है। प्रश्न संख्या तेरह, वह खाना खाकर स्कूल गया, कौन सा सेंटेंस है? मिश्र है, सरल है, संयुक्त है। देखो यहाँ पर एक मुख्य क्रिया है और यहाँ पर पूर्वकालिक क्रिया कर लगा, पूर्वकालिक क्रिया पहचान है, पूर्वकालिक क्रिया लगा कर लगा के दो वर्ग को एक बना दिया गया, दो क्रिया को एक बना दिया गया है।
सर मिश्र।
मिश्र में नहीं है, सरल नहीं है, सरल है, ठीक है, संयुक्त नहीं है, तो ऑप्शन ख सही है।
सर सरल। सरल।
कौन सा ऑप्शन ख सही है? ऑप्शन ख सही है हमारा, ठीक है। वो सूर्य निकला और पक्षी चहचहाने लगे, और जहां पर आता और किंतु परंतु अन्यथा, किंतु परंतु अन्यथा और, जहां पर दो, जहां पर दो जो है सेंटेंस अलग अलग हो, दो वाक्य अलग अलग हो, उनको कंजक्शन जोड़ते हैं। कंजक्शन माने उप जो है आपका ये कंजक्शन जोड़ रहे हैं। तो ये है ऑप्शन ग सही है आपका, ऑप्शन ग सही है, संयुक्त, उनको संयुक्त वाक्य कहते हैं। तो दो सेंटेंस, दो वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द, ठीक है ना, इनको कंजक्शन या जो है जोड़ने योजक चिन्ह है ना, तो योजक जो है, योजक शब्द है ये, योजक मैंने जोड़ने वाले, दो सेंटेंस को जोड़ने वाले सब योजक बोलते हैं, किंतु परंतु और अन्यथा। तो यहाँ पर है ऑप्शन ग सही है चौदहवें का। पंद्रहवें का उसने कहा कि, यहाँ पर ये प्रधान उपवाक्य है, मैं मुख्य उपवाक्य है और ये आश्रित उपवाक्य है। जहाँ पर मुख्य उपवाक्य, उसने कहा आगे पता नहीं क्या है, कल मैं नहीं आऊँगा, तो ये प्रधान हो या हाँ पर ये मुख्य उपवाक्य है और ये सबऑर्डिनेट क्लोज, इसको प्रिंसिपल क्लोज सबऑर्डिनेट क्लोज या आश्रित उपवाक्य है। तो ऐसे वाक्यों में क्या होता है आपका मिश्र, कौन सा ऑप्शन सही है? ग ऑप्शन सही है। कौन सा ऑप्शन का है? उसने कहा कि मैं कल नहीं आऊँगा, मिश्र वाक्य है, ऑप्शन ग सही है। तो आज की वीडियो में यहीं तक समाप्त हुआ। आशा करता हूँ मेरी वीडियो ज़्यादा से लाइक शेयर और सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि अगले वीडियो में नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। धन्यवाद। और आपके आने वाले पेपर के लिए सबको अग्रिम बधाई। आप और अच्छे अच्छे मार्क्स लेकर और आगे बढ़ें और अच्छे नंबरों से पास हुएँ। ठीक है, धन्यवाद।